प्रियागराच के हंडिया थाना श्वेत्र के चक सुदर्शन पुर गाव में स्थित मंदर के अंदर से बीती राज चोरोने गेट का शटर काट कर मंदर के अंदर मूर्ती और मुकुट जैसे सामगरी को ले उड़े बताया जाता है कि चक सुदर्शन गाव निवासी महराज हरी हरनन्द जी जो कथा व्यास है उनके घर पर एक सुन्दर मंदर इस्थित है जिसके अंदर कीमती मूर्तिया इस्थापित की गई थी बीती राज चोरोने मंदर के गेट को काट कर मंदर के अंदर रखे डेड़ किलो चांदी 500 ग्राम का सोने का मुकट और राधे कृष्ण की पीतल की मूर्ती बाल वुपाल शंकर भगवान का तीन किलो का अर्ध और रखे आबुशनों को चोरोने बहुत सफाई के साथ लगभग लाखों का चुना लगा कर चंपत हो गए वहीं सुभै जब रोस की तरह हरी हरानंद महाराज जी रोस की तरह नहा दोकर पूजा पाज के लिए मंदर में प्रवेश करने पहुँचे जैसे ही गेट की पास पहुँचे तो देखा गेट आधा गिरा हुआ था और व शक्रदर्सं धन उ ते चोरि कभी करिब दो अर दियुको नहीं पड़ा नहीं किसी को मालूब नहीं पड़ा है हाँ कटर से काटे हैं काटके इसके बाद दरवाजा गिराये हैं तब अंदर गये हैं सामान नो कि लगभग कितने का सामान एक शत्र गया है करीब एक 1.5 तो कभी आपको कभी मालुम पढ़ा हम लोगों को पाँज बेस पुबह है फुल दिसके लिए आपको जो है कुछ कालोनी करवाही कि तुरंत सव नंबर को पून किया सव नंबर आये, इसके बाद इसे डर सहब आये, सारे लोग आये हैं, तो इसके जो है अभी तक कुछ जो है? अब कारवाही कर रहे हैं, अभी किफी का नाम और कुछ जानकाई नहीं हुआ है, कुछ पता नहीं चला है, तभी आगे के लिए कुछ फात्मा फंकाई इसकार्ट कुट्ता भी लेके आये थे, वो भी जो है दौरा उरा है, लेकिन अभी कोई पता नहीं चला है, आपका क्या आपका मकार कहा पर लेकिन तो आप लोगों को कभी मालूप पड़ाए थे पहले महीं देखा इसको मैं जा रहा था लेटिन, अच्छ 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 तो जब वहां आया तो देखा कि दर्वाजा बिल्कु टेंड़ा है, मैं गया लेकिन लेकिन साने के बार तब जा तरी तरी बार हो चुगा है जो कोई बहक चुरि करें नहीं अगर हम कहते है कि जोन तो माग लेकिन जाए ना ऑभी भगवान के घर में चुरी करता है और इख सामने मंदिर है चड़क पे, वहां वी चाट्च गंट बना था उटको भी लेगा आ रहा आख चाह ओ रोटक यही है उत सामने वाला मंदिर, और उसके बाद मार्केट में भी चोरी होई आज, तीन जगा चोरी होई, आजी रात में तीन देगा, आजी रात में तीन देगा, आजी रात में